Welcome to Panacea AajKal और तारीख है आज की 26 अक्टूबर और आप देख सकते हैं स्क्रीन पर दो शब्दों पर आप ध्यान दीजिए, एक है रिन्यूएबल एनर्जी और दूसरा है एग्रीकल्चर। तो रिन्यूएबल एनर्जी और एग्रीकल्चर दोस्तों आप जानते हैं कि अपने आप में इंडिविजुअली ये हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही जरूरी टॉपिक्स हैं और आज का जो एडिटोरियल है उसमें तो ये दोनों चीजों का कॉम्बिनेशन देखने को हमें मिलेगा, तो आप इस बात का अंदाजा लगा सकते हैं कि एग्जाम के लिए इसकी इंपॉर्टेंस कितनी है। तो दोस्तों देखिए, अक्टूबर का महीना है, अक्टूबर नवंबर से लेकर दिसंबर तक एक बहुत बड़ी समस्या दिल्ली में देखने को मिलती है, दिल्ली और आसपास के राज्यों में, जो कि आती है स्टबल बर्निंग की वजह से। क्या है स्टबल बर्निंग? जिसे स्टबल, जिसे हिंदी में कहते हैं पराली, मतलब जब किसान अपनी फसल काटता है तो उसके बाद जो क्रॉप रेजिड्यू बचता है, जो जमीन में जो हिस्सा रह जाता है नीचे की फसल का, तो किसान उसे जला देता है। खास तौर पर पंजाब, हरियाणा और वेस्टर्न यूपी में ये प्रैक्टिस की जाती है कि अगली फसल की बुआई के लिए क्या करना है, पिछले क्रॉप रेसिड्यूज को जला देना है। लेकिन होता क्या है, विंड का डायरेक्शन जो है उस टाइम पर दिल्ली और आसपास के राज्यों की तरफ होता है, तो ये सारा धुआं दिल्ली पहुंचता है, आसपास के राज्यों में पहुंचता है और बहुत बड़ी समस्या क्रिएट करता है। जहां तक बात है ग्रीन हाउस गैस एमिशन की, तो वो भी यहां से निकलती हैं। साथ ही साथ पॉल्यूशन होता है और इसका इफेक्ट ना सिर्फ एनवायरनमेंट पर बल्कि ह्यूमन लाइफ पर भी बराबर पड़ता है। तो इसके लिए सरकार काफी सालों से लगी हुई है कि किस तरह से स्टबल बर्निंग की इस प्रॉब्लम को टैकल किया जा सके, कैसे इसे सॉल्व किया जा सके। तो हुआ ये कि यहां पर नीति आयोग, नीति आयोग ने क्या किया था, 2019 में NITI Aayog food and agriculture organisation को उन्होंने अप्रोच किया और उनका ये कहना था कि किसी तरीके से हम ऐसा कुछ कर सकते हैं क्या कि एक्स सिटू जो मैनेजमेंट है स्टबल का, हम कर सकें। अब एक्स सिटू का मतलब क्या है, देखिए स्टबल बर्निंग जो होती है उसको आप मैनेज कर सकते हैं, स्टबल को आप मैनेज कर सकते हैं दो तरीके से। एक तरीका तो है इन सिटू और एक तरीका है एक्स सिटू। इन सिटू तरीके में क्या होता है, इन सिटू तरीके में आप मशीनों का इस्तेमाल करते हुए, हैवीली सब्सिडाइज्ड जो मशीन है, बहुत महंगी मशीनों का इस्तेमाल करते हुए आप क्या करते हैं, खेतों में ही वहीं पर क्रॉप रेसिड्यू को जो है वहां से हटाते हैं। लेकिन एक्स सिटू मेथड में क्या होता है, एक्स सिटू मेथड में आप इन्हीं क्रॉप रेसिड्यूज जो बची हुई फसल के टुकड़े रह गए उन्हें आप किसी प्लांट में ले जाइए, वहां उसका कुछ ट्रीटमेंट कीजिए और वहां से कुछ आप प्रोडक्टिव निकालिए। फॉर एग्जाम्पल, जो आज का टॉपिक है वो इसी बारे में है कि ex situ management of this stubble, जहां पर आप इन स्टबल्स को ले जाएंगे, कहां पर, एक प्लांट में ले जाएंगे, वहां इसे तब्दील करेंगे आप कंप्रेस्ड बायोगैस में, जो कि एक क्लीन एनर्जी के तौर पर हम इस्तेमाल उसे कर सकते हैं। तो इस चीज के लिए जो एक्स सिटू यूज के लिए अप्रोच किया गया था नीति आयोग द्वारा एफए को, उससे पहले क्या होता था, अब तक हम क्या करते हैं, अब तक हम बहुत ही जो महंगी मशीनों का इस्तेमाल करते हैं और इन महंगी मशीनों का इस्तेमाल करते हैं इन सिटू इन सिटू मैनेजमेंट करते हैं, जहां पर कि हम बहुत महंगी मशीनों से स्टबल को वहीं पर मैनेज करते हैं उसी खेत में। लेकिन अब हम एक स्टेप आगे बढ़ चुके हैं और एक बहुत ही खुशी की बात है, एक बहुत पॉजिटिव न्यूज है कि देश में आप देख सकते हैं, देश में पहला बायो एनर्जी प्लांट जो है, जो कि पंजाब के संगरूर डिस्ट्रिक्ट में है, वो पूरी तरह से अब ऑपरेशनलाइज हो चुका है इसी अक्टूबर में। इसका मतलब वहां पर क्लीन एनर्जी जो है वो बनाई जा रही है। यहां पर देख सकते हैं renewable energy revolution rooted in agriculture, मतलब ये है कि अगर आपको रिन्यूएबल एनर्जी चाहिए तो उसका रास्ता एग्रीकल्चर से ही होकर गुजरता है। मतलब एग्रीकल्चर एक तरीका है, एक जरिया है रिन्यूएबल एनर्जी का। और यहां पर यही बात की गई है कि जो स्टबल है, स्टबल की प्रॉब्लम जो कि अक्टूबर से दिसंबर तक के महीने में होती है, उस प्रॉब्लम से भी छुटकारा मिलेगा और साथ ही साथ उस स्टबल को आप इस्तेमाल करोगे एक रिन्यूएबल एनर्जी सोर्स के तौर पर। तो यहां पर हम कह सकते हैं कि एग्रीकल्चर वेस्ट टू वेल्थ, कि एग्रीकल्चर का जो वेस्ट है, जो पॉल्यूशन और ग्रीन हाउस गैस एमिशन करता था, अब उसे हम वेल्थ के सोर्स में यहां पर बदलने वाले हैं और इसकी शुरुआत पंजाब के संगरूर डिस्ट्रिक्ट से हो चुकी है। एक स्टडी की गई, उसके मुताबिक अगर पंजाब में 30% स्टबल को ही या एग्रीकल्चर रेजिड्यू को, क्रॉप रेजिड्यू को अगर मोबिलाइज किया जाए पंजाब में, तो इसकी लागत लगभग 2000 करोड़ के लगभग होगी और यहां पर 20 दिन का पीरियड लगेगा इस सब में। और ऐसे में ऐसा माना जा रहा है कि ग्रीन हाउस गैस जो उसका जो एमिशन होता है उसके रिडक्शन में क्या फिगर आया है, 9.7 million tons of carbon dioxide equivalent, मतलब 9.7 मिलियन टन तक रिडक्शन देखने को मिलेगा CO2 emission में, जो कि हमारे एनवायरनमेंट के लिए बहुत अच्छी बात रहेगी। साथ ही साथ किसान की इनकम भी बढ़ेगी, जो स्टबल है किसान उसे बेचेगा तो ऐसा माना जाता है कि 550 रुपए से लेकर 1500 रुपए पर टन जो स्ट्रॉ होगा या फिर जो स्टबल होगा उसके लिए वो कमा सकता है। तो यहां से जाहिर तौर पर एक किसान की इनकम, एक किसान की आय भी बढ़ेगी। इस तरह की जब कंप्रेस्ड बायोगैस का इस्तेमाल एक तो आपका कहां पर होगा, एक तो आप इस्तेमाल कर सकते हैं व्हीकल्स में से, राइट। साथ ही साथ आप जो यहां पर एक और तरीका है कि इन स्टबल्स को आप छोटे-छोटे पैलेट्स में तब्दील कर सकते हैं और जो हमारे थर्मल पावर प्लांट्स में जहां पर हम कोयला इस्तेमाल करते हैं उसकी जगह इनके टुकड़े या पैलेट्स वहां पर इस्तेमाल किए जा सकते हैं एज अ फ्यूल। इससे फायदा क्या होगा कि कोयले से जो एनवायरमेंट को नुकसान होता है उससे भी हम बच जाएंगे। साथ ही साथ इस पूरे प्रोसेस में जो स्लरी जनरेट होगा, जो इसमें से भी वेस्ट बनेगा, उसका इस्तेमाल किया जा सकता है एज अ कंपोस्ट, खाद के तौर पर, जो सॉइल की हेल्थ के लिए बहुत अच्छा रहेगा। और यहां पर केमिकल फर्टिलाइजर पर भी हमारी डिपेंडेंस जो है वो काफी हद तक कम हो जाएगी। तो कुल मिलाकर देखा जाए तो किसान की इनकम बढ़ाने का जरिया होगा, एनवायरमेंट सस्टेनेबिलिटी के लिए बहुत जरूरी है, साथ ही साथ हमें क्लीन एनर्जी रिसोर्स मिलेगा और साथ ही साथ गांव में और ज्यादा इनकम के सोर्स बढ़ेंगे, रोजगार मिलेगा, क्योंकि इन स्टबल को कलेक्ट करना, ट्रांसपोर्ट करना, उसके बाद इससे बने हुए कंप्रेस्ड जो बायोगैस है उसे हैंडल करना, इन सब में यूथ की जरूरत पड़ेगी और गांव के लोगों को जो कि बेरोजगार हैं उन्हें रोजगार के अवसर मिलेंगे। तो कुल मिलाकर हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत जरूरी आज का आर्टिकल है, जहां पर कि कहा गया है कि एग्रीकल्चर के द्वारा ही क्लीन एनर्जी का रास्ता निकाला जाता है। दोस्तों चलते हैं अगले एडिटोरियल की तरफ, जहां पर आपको एक खबर देखने को मिलेगी कि हाल ही में हमारे देश में कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया ने Google के ऊपर एक बड़ी Penalty लगाई है। तो मामला क्या है जरा देख लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि जो हमारे कंपटीशन कमीशन ने Google के ऊपर तेरह सौ सैंतीस करोड़ की एक Penalty यहां पर लगाई है, और वो Penalty क्यों लगाई है हमें यह समझना है पहले। देखिए दोस्तों, बात ऐसी है, आपने देखा होगा जब आप कोई मोबाइल फोन खरीदते हैं तो आप देखिएगा कि उस मोबाइल फोन पर कुछ ऐप्स जो होती हैं वो प्री इंस्टॉल्ड होती हैं, आप उन्हें डिलीट नहीं कर सकते। जैसे कि Google सर्च इंजन हो गया, ठीक है, यूट्यूब हो गया, राइट, क्रोम हो गया। तो ये सारी की सारी जो ऐप्स होती हैं प्री इंस्टॉल्ड होती हैं और ये Google की पॉलिसी होती है कि आप इन्हें डिलीट नहीं कर सकते और आपको ये ऐप्स रखनी पड़ेंगी। जैसे कि, कि आप एज अ यूजर आप जब एक स्मार्टफोन खरीदते हैं तो वहां पर आप अपना एक डिफॉल्ट सर्च इंजन जो है सेलेक्ट नहीं कर सकते। भाई मैं चाहता हूं कि मैं अपना कोई और सर्च इंजन बनाऊं, मैं क्रोम पर नहीं जाना चाहता, मैं Google पर नहीं जाना चाहता, मैं अपना कोई और सर्च इंजन जो है उसके जरिए चीजों को ढूंढना चाहता हूं, एक्सप्लोर करना चाहता हूं। लेकिन ये इस तरह के जो डिवाइसेस होते हैं या Google की पॉलिसी कहती है कि जो प्री इंस्टॉल्ड ऐप हैं आपको उन्हीं से काम चलाना पड़ेगा, आप उन्हें डिलीट नहीं कर सकते। और साथ ही साथ जो एड्स होते हैं, Google के एड्स, वो भी बीच-बीच में आते रहते हैं इन ऐप्स पर, जिनके जरिए Google अच्छा खासा पैसा कमाता है। साथ ही साथ दोस्तों आपने देखा होगा कि जब आप Google प्ले स्टोर पर जाते हैं तो Google प्ले स्टोर पर भी आपको जब कोई ऐप परचेज करनी है, क्योंकि कुछ ऐप होती हैं जो, अ, फ्री ऑफ कॉस्ट होती हैं, जबकि कुछ ऐप के लिए आपको पैसे देने पड़ते हैं, तो वहां पर भी आपके पास लिमिटेड ऑप्शन होता है कि आप Google का अपना पेमेंट गेटवे है जिसके जरिए आप पेमेंट करेंगे, कोई थर्ड पार्टी का आप इस्तेमाल वहां नहीं कर सकते। दैट मींस ये सारी की सारी पॉलिसी कहीं ना कहीं ये जायंट Google को फायदा पहुंचाती हैं और इसी वजह से कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया ने Google पर एक हैवी Penalty लगाते हुए कहा है कि मामला सिर्फ Penalty लगाने का नहीं है, मामला है कि आपको इस पूरे एनवायरनमेंट को बदलने की जरूरत है, आपको अपनी पॉलिसीज में सुधार लाने की जरूरत है और आपकी पॉलिसी जो है वो यूजर फ्रेंडली होनी चाहिए, ना कि सिर्फ आपके फायदे के लिए होनी चाहिए। तो दोस्तों ऐसा है कि यहां पर हम लोग बात करेंगे सबसे पहले कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया की, थोड़ा सा प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से जान लेते हैं कि किस तरह का सवाल आपका बन सकता है। तो देखिए दोस्तों, सीसीआई जो कि कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया है, ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है। सबसे पहली बात, ये स्टैट्यूटरी बॉडी है जो कि 2002 में बनी थी और इसी स्टैट्यूटरी बॉडी को ये बॉडी जो है एनफोर्स करती है कंपटीशन एक्ट 2002 को। अब ये क्या कंपटीशन एक्ट क्या है और ये कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया क्या बॉडी है, तो समझिए इसकी बात। इसको करना होता है, कुछ चीजों का खास ख्याल रखना होता है। इसका काम है कि मार्केट में ना कंपटीशन बने रहना चाहिए। अब कंपटीशन की जरूरत क्यों है? देखिए, कंपटीशन जितना ज्यादा बढ़ेगा उसका फायदा हम जैसे कंज्यूमर्स को ही होता है। जितना ज्यादा कंपटीशन होगा, फेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस होंगी, उतना ही ज्यादा, अ, कंज्यूमर को ऑप्शंस मिलेंगे। और इसीलिए ये कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया चाहता है कि भारत में एक मार्केट बने, एक ऐसा मार्केट स्टैब्लिश हो जहां पर कंपटीशन का माहौल हो। कुल मिलाकर अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस, किसी भी तरीके की अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिस, जैसे कि मोनोपोली हो गया, मोनोपोली जैसी चीज को, इन चीजों को ना होने देना, क्योंकि आप जानते हैं मोनोपोली होती है तो प्राइस बढ़ेगा, प्राइस बढ़ेगा तो कस्टमर को नुकसान है, किसी तरह की अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिस होगी तो वहां पर भी दिक्कत है। तो कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया यही बात करता है कि कोई भी कंपनी, कोई भी मैन्युफैक्चरर जो है वो इस तरह की प्रैक्टिसेस का इस्तेमाल ना करे जिसका बुरा इफेक्ट जो है वो कंज्यूमर पर पड़े। और इसीलिए सीसीआई को ये पावर है कि वो इस तरह की पेनल्टीज या फाइन जो है लगा सकता है। तो इस आर्टिकल में इसी चीज की बात की गई है कि किस तरह से Google के ऊपर ये कार्रवाई की गई है। और ऐसे में जैसा कि मैंने आपको एग्जाम्पल दिए, तो इन एग्जाम्पल्स की मदद से आप समझ सकते हैं कि किस तरह से Google ने एक ऐसा एनवायरनमेंट क्रिएट कर रखा है जहां पर कि आप बंद जाते हो और वहां पर आपको वही सर्विसेज, वही ऐप्स का इस्तेमाल करना होता है जो Google चाहता है। तो इसलिए एक ऐसा माहौल क्रिएट करना है जहां पर कि इस तरह से बड़े-बड़े टेक जायंट जो हैं वो अपना फायदा कमाने की बजाय कंज्यूमर प्रोटेक्शन और कंज्यूमर के राइट्स का भी ख्याल रखें। तो ये सारा का सारा एडिटोरियल इसी बारे में बात करता है कि किस तरह से एक ऐसे हेल्दी एनवायरनमेंट की हमें क्रिएट करने की जरूरत है। पनेशिया ट्यूटर लाया है एक एजुकेशन प्लेटफॉर्म जहां पर अलग-अलग कोर्सेस जैसे कि IAS, PCS, UGC NET, SSC और बैंकिंग एग्जाम्स के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन क्लासेस की सुविधा उपलब्ध है। Comprehensive coverage of all the subjects through quality video lectures,
है एप्टीट्यूड का topic that is blood relation, uncle's only daughter.
He took the throne, तो जो थ्रोन पे एम्परर बैठते थे वो अपने साथ ले गए। Kohinoor diamond, the world famous Kohinoor diamond, वो भी मुगल ट्रेजरी से ले गए।
फिर आया इकोनॉमिक प्रैग्मेटिज्म, यानी कि चाहे हमारे आपसे झगड़ा भी है तो भी हम आपसे व्यापार कर रहे हैं। जैसे चाइना है, हमारा झगड़ा होते हुए भी हम उससे व्यापार कर रहे हैं।
PDF notes और उनसे जुड़े हुए रेलेवेंट एमसीक्यूज, साथ ही साथ comprehensive mock tests. So join Panacea Tutor for your successful and bright future.